बच्चों, अगर आप नवोदय विद्यालय या फिर sainik school की तैयारी कर रहे हो तो आपके एग्जाम में मुहावरे और लोकोक्तियां पूछे जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक दो क्वेश्चन ही आते हैं, लेकिन बेटा ये एक दो नंबर आपको आपको एग्जाम क्लियर करवा सकते हैं या फिर आपको एग्जाम में फेल करवा सकते हैं। तो आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट मुहावरे इस वीडियो में देने वाला हूँ, बताने वाला हूँ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ ये सारे मुहावरे। आप ध्यान से इन सभी मुहावरों को पढ़ना, नोट डाउन करते हुए जाना। ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट मुहावरे हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जाने वाले हैं। तो सभी मुहावरे, बहुत सारे मुहावरे मैंने इकट्ठे कर रखे हैं आप सभी के लिए, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, सभी का एक्सप्लेनेशन मैं अच्छे से आपको बताने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं पहले मुहावरे से। पहला देखो, आंखों का तारा होना। इसका मतलब है कि बहुत प्यार करना। वाक्य प्रयोग की बात करूं, वाक्य प्रयोग का मतलब आप इससे समझोगे कि किस तरीके से वाक्य में हम इसको बोलते हैं, इसको किस तरीके से प्रयोग में लेकर के आते हैं, यूज कैसे करते हैं। तो जैसे मैं किसी को बोलूं कि राम मेरे आंखों का तारा है, यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं कि राम बहुत ही प्यारा है, मतलब मैं राम से बहुत प्यार करता हूं। दूसरा देखो, आंखें बिछाना। आंखें बिछाना का मतलब हुआ स्वागत करना। स्वागत करना वाक्य प्रयोग देखो, घर वाले मोहित के इंतजार में आंखें बिछाकर बैठे हैं। तीसरा है आंखों में धूल झोंकना, मतलब धोखा देना होता है। मोहिनी ने रमेश की आंखों में धूल झोंक दिया। आंखों में धूल झोंकने का मतलब है कि किसी को धोखा देना, किसी बात पे धोखा देना, है ना। तो इसका मतलब है मोहिनी ने, इसका वाक्य प्रयोग है मोहिनी ने रमेश की आंखों में धूल झोंक दिया। आग बबूला होना, नहीं हम बोलते हैं कि पिताजी बहुत आग बबूला हो रहे थे, अत्यधिक क्रोध करना, इसका मतलब है कि बहुत ज्यादा गुस्सा होना। दीदी के विलंब से घर लौटने पर पिताजी आग बबूला हो रहे थे, ये बाबुल लिखा हुआ है, बबूला यहां पे रहेगा, आग बबूला हो रहे थे। आस्तीन का सांप होना, आस्तीन का सांप होना का मतलब कपटी मित्र होना। राम अरुण पर विश्वास करता है पर अरुण आस्तीन का सांप है, मतलब वो उसके साथ धोखा करता है, छल करता है, कपटी मित्र है, ठीक है। आंखें दिखाना का मतलब गुरेरना, धमकी देना। जैसे वाक्य प्रयोग में देखो, बाजार में बहस के बाद सुरेश मुझे आंखें दिखा रहा था, मतलब मुझको धमकी दे रहा था कि देख लूंगा तुम्हें, है। तो इस तरीके का उसको क्या बोलते हैं, धमकी देना मतलब आंखें दिखाना। आसमान टूट पड़ना मतलब बहुत ही विपत्ति आ पड़ना, अचानक मुसीबत आ जाना। पिता के मृत्यु के बाद रमा पर अचानक आसमान टूट पड़ा, मतलब अब उसका कोई सहारा नहीं रहा, अब वो बहुत कठिन परिस्थिति में आ गई, बहुत ही उसमें प्रॉब्लम में आ गई। तो अचानक से जब कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं आसमान टूट पड़ना। आसमान पर दिमाग होना, अब देखो ये दो चीज़ें अलग अलग हैं। आसमान पर दिमाग होने का मतलब है अहंकारी होना। जैसे वाक्य प्रयोग देखो, जब से सोहन ने टॉप किया है उसका दिमाग आसमान पर रहता है। दिमाग आसमान पर रहने का मतलब है कि बहुत ही अहंकारी होना, किसी से बातें नहीं करना, एकदम से डींग हाँकना है, मैंने तो ये कर लिया वो कर लिया। तो आसमान पर दिमाग होने का मतलब है अहंकारी होना, बहुत ही ज़्यादा प्राउडी होना। ईंट का जवाब, ईंट का जवाब पत्थर से देना, मतलब करारा जवाब देना, ठीक है। मतलब जैसे आप पर किसी में किसी ने हमला हमला किया और आप दुगनी फोर्स से उस पर हमला कर दो, मतलब उसकी हार निश्चित हो जाए, तो उसको बोलते हैं ईंट का जवाब पत्थर से देना। भारत के सैनिकों ने ईंट का जवाब पत्थर से दिया।
ईद का, यहाँ सब का की जगह पे हर जगह जा हो गया, कोई बात नहीं, आप इसको सुधार लेना। ईद का चांद होना मतलब बहुत ही कम दिखाई देना। ईद का चांद मतलब ईद का चांद ईद के दिन ही दिखता है ना, तो इसीलिए वो कभी-कभी दिखाई देता है, महीनों में एक बार, तो इसीलिए बहुत कम दिखाई देने का मतलब ये हुआ, ईद का चांद होने का मतलब हुआ बहुत कम दिखाई देना। आरुषि ईद का चांद हो गई है, मतलब बहुत कम दिखाई देती है। आजकल आरुषि मोहल्ले में दिखाई नहीं देती है, आरुषि ईद का चांद हो गई है, ऐसे बोलते हैं ना। ईंट से ईंट बजाना मतलब ध्वस्त कर देना, बिल्कुल परास्त कर देना। पुलिस ने वीरू गैंग की ईंट से ईंट बजा दी, कहने का मतलब उसको एकदम हरा दिया, बिल्कुल ध्वस्त कर डाला, परास्त कर डाला। उल्टे छुरे से मोड़ना, मोड़ना, इसका मतलब होता है ठग लेना। देखो अब इसका मतलब समझो, जब आप बाल, बाल कटाने जाते हो तो अगर छुरा आदमी सीधा चलाएगा, जो बार बार है नाई है वो छुरा जब सीधा चलाएगा तभी तो बाल कटेंगे आपके। बाकी अगर उल्टा छुरा चलाएगा तो बाल तो कटे नहीं, पैसे वापस ले, पैसे उसने उल्टे ले लिए। इसका मतलब यह है कि उसने उल्टे छुरे से मोड़ लिया, मतलब आपको ठग लिया, आपके बाल तो कटे नहीं और उसने पैसे ले लिए आपसे। तो ठग लेने का मतलब ये होता है कि सोमेश ने, वाक्य प्रयोग देखो, सोमेश ने राघव को उल्टे छुरे से मोड़ लिया, मतलब ठग लिया। उल्टे छुरे से मोड़ने का मतलब हुआ ठग लेना। अगले क्वेश्चन पे चलने से पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा अर्जुन बैच द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर उपलब्ध है, जिसमें बहुत ही अच्छे से अच्छे से आप सभी की तैयारी हो रही है नवोदय विद्यालय की 2023 के लिए। आप सभी का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल, तो आपको इसकी तैयारी बिल्कुल अच्छे से इसकी तैयारी में जुट जाना है। इसके अंदर आपको वीडियो लेक्चर्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ ही साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, चैप्टर के टेस्ट मिलेंगे, ताकि आप, आपकी प्रैक्टिस हो पाए बहुत ही अच्छे से। आपके लिए डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप भी मिलेगा ताकि आप यहाँ पे डिस्कशन कर पाओ। तो जल्दी जाओ, इसमें एनरोल करो अर्जुन बैच में और अपनी बेहतरीन तैयारी करो 2023 के नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम के लिए। बहुत ही कम प्राइस हमने रखा है, 1999 में मात्र। बाकी अगर आप 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा, अ, अल्फा बैच है, नवोदय का अल्फा बैच ये जो हमारा है, ये बैच है 2024 की तैयारी के लिए। तो you can enroll in this alpha batch if you are preparing for 2024 examination, and if you are preparing for Sainik school entrance examination, the batch Sainik Alpha is available with the same facility, exactly same facility. All of the, uh, facilities are available in this batch as well. Video lectures, exercise question, chapter test, Telegram group, ये सारी चीज़ें इस बैच के अंदर आपको मिलेंगी। अगर आप sainik school की तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए तो हमारा बैच है सैनिक अल्फा। द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करें और जाएं अपनी तैयारी स्टार्ट करें। बाकी आपको 50 मॉडल पेपर की सीरीज में एनरोल करना चाहिए क्योंकि इसमें 50 model paper with video solutions हैं, तो इसमें इससे बाहर तो बेटा कुछ आता ही नहीं है। बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस रहा है, बच्चों ने काफ़ी सराहा है इस चीज़ को, तो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। ये भी आपको द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर मिल जाएगा, मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें आप एक बार एक्सप्लोर करो ऐप को, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करो, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो भाई बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना मतलब अत्यंत चतुर होना। जैसे वाक्य प्रयोग देखो, मुझसे कुछ छिपाने की कोशिश मत करो, मैं उड़ती चिड़िया के पंख गिन लेता हूं। मतलब मुझसे नहीं छिपने वाला भैया, मैं तो, मैं बहुत अत्यंत चालाक आदमी हूं, तुम मुझसे कुछ छिपाओगे छिपेगा नहीं, मैं उड़ती चिड़िया के पंख पहचान लेता हूं, है ना।
देखो बच्चों, नेक्स्ट है ऊंट के मुंह में जीरा, मतलब अधिक खुराक वाले व्यक्ति को कम खाना देना। एक बर्गर गौरव के लिए ऊंट के मुंह में जीरा है। अब देखो ऊंट कितना बड़ा होता है, उसको अगर जीरा आप दोगे, छोटा सा जीरा बहुत छोटा सा होता है, उसको आप जीरा दोगे तो उसको उसके पेट के लिए क्या ही है, वो बहुत छोटी चीज़ है ना, एकदम हल्की सी चीज़ है। तो इसको हम लोग बोलते हैं ऊंट के मुंह में जीरा। एड़ी चोटी का जोर लगाना मतलब बहुत ज़्यादा प्रयास करना, जितनी मेहनत हो सके उतनी मेहनत करना। मैं नवोदय की परीक्षा पास करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट, ओखली में सिर देना मतलब जानबूझकर मुसीबत मोल लेना। जैसे अब ओखली में कौन अपना सिर रखने जाएगा, और भाई जब ओखली में सिर रखने जाओगे तो भाई घायल तो होगे ही ना। तो इसका मतलब यह हुआ कि जानबूझकर मुसीबत मोल लेना। भाई उस सांड के पास मत जा, क्यों ओखली में सिर दे रहा, मतलब भाई क्यों मुसीबत मोल ले रहा है, उस सांड के पास मत जा। औंधी खोपड़ी का होना मतलब बेवकूफ, बेवकूफी नहीं बेवकूफ होना। तुम्हें इतनी सी बात समझ नहीं आती, बिल्कुल औंधी खोपड़ी के हो क्या, जैसे बोलते हैं ना किसी को बिल्कुल औंधी खोपड़ी के हो क्या, इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही है। औंधी खोपड़ी का होना मतलब बेवकूफ होना। कलेजा ठंडा हो जाना, इसका प्रयोग हम लोग बदला लेने के संदर्भ में करते हैं। जैसे इसका मतलब होता है शांत हो जाना। जब तक इस अपमान का बदला नहीं ले लूंगा मेरा कलेजा ठंडा नहीं होगा। इसका मतलब, इसका ये वाक्य प्रयोग है कि ठंडा हो जाना, शांत हो जाना, कलेजा ठंडा हो जाना, इसका मतलब। कलेजे पर पत्थर रखना मतलब दिल मजबूत करना। मेरी माँ ने कलेजे पर पत्थर रखकर मुझे घर से विदा किया। जैसे माँ को दुख होगा ना जब बच्चे घर से बाहर निकलते हैं, तो कलेजे पर पत्थर रखने का मतलब बहुत ही दृढ़ हो करके, बहुत मजबूत बन करके, दिल मजबूत करके किसी को विदा करना या कोई चीज़ एक्सेप्ट करना, कोई चीज़ मानना, ठीक है। तो कलेजे पर पत्थर रखने का मतलब हुआ दिल मजबूत करना। कलेजे पर सांप लेटना का मतलब अंतर्दाह होना, मतलब मन ही मन जलन होना, ठीक है। भारत की प्रगति को देखकर पड़ोसी देशों के कलेजे पर सांप लौटने लगते हैं। इसका मतलब पड़ोसी देश जलते भुनते रहते हैं, भारत इतना आगे जा रहा है तो उनको जलन होती है। इसका मतलब हुआ कलेजे पर सांप लेटता है। कलेजा, देखो कलेजे से रिलेटेड कितने सारे मुहावरे हैं, एक दो तीन, ये चौथा हो गया। कलेजा मुंह में आना का मतलब घबरा जाना। जैसे मेरे कमरे में सांप देखकर मेरा तो कलेजा मुंह में आ गया था। कलेजा मुंह में आना मतलब एकदम से घबरा जाना, क्या करूं ना करूं, कुछ सूझना नहीं, तो कलेजा मुंह को आ गया। काठ का उल्लू होने का मतलब यह हुआ कि मूर्ख होना बिल्कुल। रोहित को गणित समझ ही नहीं आती, वह बिल्कुल ही काठ का उल्लू है। कान काटने का मतलब होता है चतुराई दिखाना। आशीष उम्र में छोटा जरूर है लेकिन चालाकी में बड़े बड़ों के कान काटता है वो, मतलब वो बहुत चतुर आदमी है, हमेशा चतुराई दिखाते रहता है, ठीक है। नेक्स्ट चलो, कान खड़े होना का मतलब हुआ सावधान हो जाना। पुलिस की जीप की आवाज सुनते ही चोरों ने अपने कान खड़े कर लिए, मतलब वो सावधान हो गया, भैया भागो पुलिस आ रही है। काम तमाम करने का मतलब होता है कि मार डालना। भारतीय सैनिकों ने चीनी सैनिकों का काम तमाम कर डाला, मतलब उनको मार डाला, खत्म कर डाला। कलई खुलने का मतलब कि पोल खुल जाना, किसी की बात पता चल जाना।
किसी ने कोई चालाकी की हो, कोई चतुराई की हो, तो वो चीज़ पता चल जाना, सबके सामने आ जाना, तो वो होता है कलई खुलना, मतलब पोल खुल जाना। दृष्टि ने मोहन के गृह कार्य की नकल की थी, पर अंत में उसकी कलई खुल ही गई, मतलब भाई पता चल ही गया कि इसके होमवर्क का इसने नकल किया था। कीचड़ उछालने का मतलब है कि बदनाम करना। क्यों प्रदीप को बे, क्यों प्रदीप पर बेवजह कीचड़ उछाल रहे हो, मतलब भाई इतना सीधा साधा आदमी है, क्यों उसको बदनाम कर रहे हो। बदनाम करना, कीचड़ उछालने का मतलब है बदनाम, बदनाम करना कि क्यों प्रदीप पर बेवजह कीचड़ उछाल रहे हो, इसका वाक्य प्रयोग है। कलेजा फटना का मतलब बहुत ज्यादा दुख होना, बहुत ज्यादा पीड़ा होना, है ना, बहुत ज्यादा कोई चीज पेनफुल होना। तो बेटे का रोना देखकर माँ का कलेजा फट जाता है। अब कलेजा फट जाने का मतलब एक्चुअल में थोड़ी ना फटता है, मतलब वो बहुत ज्यादा पीड़ा से ग्रसित होना, बहुत ज्यादा दुख होना। खून खौलने का मतलब नहीं बोलते हम लोग कि मुझे तो उसको देखकर मेरा खून खौलता है, मतलब बहुत गुस्सा आता है, क्रोध आना। तो राघव को देखकर मेरा खून खौल उठता है, मतलब उसको देख करके मेरे को क्रोध आता है, गुस्सा आता है, मैं एकदम एंग्री हो जाता हूँ। खून का प्यासा होना मतलब प्राण लेने को तत्पर होना। प्रकृति तो जैसे सुरेश के खून के प्यासी है, मतलब कि एकदम से इतना इत, इतना ज्यादा दुश्मनी लेना कि उसके प्राण लेने को तत्पर होना, खून का प्यासा होना। खाक छानना मतलब भटकना। मैं दिन भर खाक छानता रहा पर मेरी भैंस नहीं मिली, मतलब भैंस गायब हो गई थी, अब दिन भर भटकता रहा लेकिन भैंस नहीं मिली, मतलब दिन भर खाक छानता रहा लेकिन भैंस नहीं मिली। खटाई में पड़ना कहने का मतलब है कि व्यवधान आ जाना, कोई प्रॉब्लम आ जाना। लॉकडाउन होने से मेरा व्यापार खटाई में पड़ गया, मतलब प्रॉब्लम हो गई, व्यापार में नुकसान होने लगा, तो व्यापार जो है, बिजनेस जो है वो खटाई में पड़ गया, है ना। गाल बजाना का मतलब होता है डींग हाँकना, कुछ भी ऐसे फेंकते रहना, ये अरे मेरे बाप दादा जो है सौ करोड़ रुपए के मालिक थे ऐसे, या फिर मैंने, मैं तो इस एग्जाम को ऐसे ही निकाल लूंगा, ये एग्जाम मेरे लिए कौन सी बड़ी बात है, ये सब बातें बोलना, ठीक है। तो डींग हाँकना उसका मतलब होता है। आरिफ जहां मौका पाता है गाल बजाने लगता है। गूलर का फूल होना यानी कि दुर्लभ होना, कोई चीज़ जब बहुत ही मुश्किल से मिलती है ना, मतलब कि उस चीज़ का मिलना मुश्किल होता है, बहुत कई लाखों में कोई चीज़ एक मिल जाती है, तो उसको बोलते हैं गूलर का फूल होना। क्यों ये मुहावरा क्यों है? क्योंकि गूलर का फूल दिखाई नहीं देता है, होता ही नहीं है। आज के युग में कृष्ण जैसा मित्र मिलना गूलर के फूल के समान है। तो इस तरह के ये वाक्य प्रयोग है। नेक्स्ट दो चार और बचे हैं, पांच छह मुहावरे देख लेते हैं जल्दी जल्दी। गांठ बांधना का मतलब है कि याद रख लेना। देखो मैं भी तुम्हें कभी कभी कहता हूं कि भाई गांठ बांध के रख लो, ये क्वेश्चन तो परीक्षा में जरूर आएगा, तो यह प्रश्न परीक्षा में जरूर आएगा, मेरी बात गांठ बांध लो, मतलब याद रख लो, इसको भूलना नहीं, एकदम याद रख लो, उसको बोलते हैं गांठ बांधना। बांधना। गुड़ गोबर कर देना मतलब होता है काम बिगाड़ देना। मैंने इतनी अच्छी रंगोली बनाई थी, तुमने सब गुड़ गोबर कर दिया, मतलब भाई तुम आ रहे थे चल करके, तुम्हारे पैरों से वो लग गई और रंगोली मेरी बिगड़ गई, मतलब मेरा काम तुमने बिगाड़ दिया, तो गुड़ गोबर कर दिया, इतनी देर से मैं मेहनत से रंगोली बना रहा था। घाट घाट का पानी पीना, घाट घाट का पानी पीने का मतलब हो गया कि अनुभवी होना, बहुत ही ज्यादा एक्सपीरियंस होना किसी चीज को। जैसे तुम राकेश को भ्रम में नहीं डाल सकते, उसने घाट घाट का पानी पिया हुआ है।
समझ रहे हो? तो इसका मतलब होगा जिसको ज़्यादा एक्सपीरियंस हो उसको बोलते हैं कि वो उसने घाट घाट का पानी पिया हुआ है। घी के दिए जलाना मतलब बहुत ही खुश होना, बहुत ही प्रसन्न होना। मेरे घर वापस आने पर मेरी माँ ने घी के दिए जलाए, मतलब मेरी माँ बहुत खुश हो गई कि वाह भाई मेरा बेटा घर आ गया तो उसने घी के दिए जलाए। तो बहुत प्रसन्न होने का मतलब ये हुआ कि घी के दिए जलाने का मतलब ये हुआ कि बहुत ही प्रसन्न होना। घुटने टेकने का मतलब होता है कि हार मान जाना। अंग्रेजों ने भारतीयों की वीरता के आगे घुटने टेक दिए, मतलब हार मान लिया उन्होंने और देश छोड़ करके चले गए। तो घुटने टेकने का मतलब होता है हार मान लेना, ठीक है, डिफीट स्वीकार कर लेना। घड़ों पानी पड़ना मतलब लज्जित होना। मोहन पर घड़ों पानी पड़ गया जब उसकी चोरी पकड़ी गई। लज्जित होने का मतलब आपको, आपको तो पता ही है कि घड़ों पानी पड़ने का मतलब होता है लज्जित होना, लजा जाना, शर्मा जाना, शर्म से पानी पानी हो जाना। तो मोहन पर घड़ों पानी पड़ गया जब उसकी चोरी पकड़ी गई, मतलब वो बहुत ही लज्जित हुआ कि भाई चोरी किया और पकड़ा गया तो भाई लज्जित तो होगा ही, ठीक है। I hope की चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट मुहावरे हैं बेटा, इनको आप याद कर लेना, ठीक है। बिल्कुल भी बिना याद किए तो एग्जाम में जाना नहीं है। ये सारे मुहावरे बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। बाकी अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो ये बैचेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड कीजिए। कोई भी अगर दिक्कत आती है आपको तो आप हमें इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, six two six zero three double eight and three six one पे, ठीक है। अर्जुन बैच है हमारा 2023 की तैयारी के लिए, मॉडल पेपर्स आप ले सकते हैं, मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं। 2024 की तैयारी के लिए हमारा अल्फा बैच है, नवोदय अल्फा एंड सैनिक अल्फा। चलिए बेटा मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।